हेलो एवरीवन, अब हम अपना आगे जो है नेक्स्ट उसे देखते हैं। ये आपका है निर्माण उद्योग से संबंधित। आगे जो हम अपने मानचित्र पढ़ेंगे ये सभी है निर्माण उद्योग से संबंधित, ठीक है। निर्माण उद्योग से संबंधित सबसे पहला हम इसमें देखते हैं लोह इस्पात संयंत्र। लोह इस्पात संयंत्र की अगर हम बात करें तो इसमें आपके जैसे आप सभी ने पढ़ा है टिस्को, इसको और विस्को, ठीक है। ये सबसे स्टार्टिंग में शुरुआत में टिस्को, इसको और विस्को की शुरुआत से लोह इस्पात कारखाने की शुरुआत हुई। टिस्को का मतलब है Tata iron steel company limited, IISCO का मतलब है Indian iron steel company limited, ठीक है, और विस्को का मतलब है Visvesvaraya iron steel company and limited, ठीक है। तो टिस्को, इसको, विस्को। अब टिस्को कहाँ पर है ये आपको याद रखना है। टिस्को, टिस्को की अगर स्थिति पूछी जाए तो ये है मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग के निकट। कहाँ पर है? मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग के निकट स्थित है टिस्को। इस टिस्को को जो पानी है वो सुवर्ण रेखा नदी से, लोहा नोआ मंडी बादाम पहाड़ से, कोयला जो है वो जोड़ा खान उड़ीसा से, इन जगहों से इसे कच्चा माल प्राप्त होता है। किसको? टिस्को को, ठीक है। तो आपको याद रखना है मुंबई कोलकाता रेलवे मार्ग के निकट स्थित है टिस्को। इसके बाद में है इसको। इसको है आपका इंडियन आयरन स्टील कंपनी, ठीक है। इसको ये आपको याद रखना है कोलकाता आसनसोल रेल मार्ग के निकट स्थित है। कहाँ पर? कोलकाता आसनसोल रेल मार्ग पर स्थित है। इसे भी इसी प्रकार से आसपास क्षेत्रों से कच्चा माल प्राप्त होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने डिस्क्राइब रूप में अपने कई पिछले वीडियो है जो थ्योरिकल पार्ट है उसमें मैं पहले आपको पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम मानचित्र से संबंधित प्रश्नों पर ध्यान दे रहे हैं तो आपको इनकी स्थिति को याद रखना है। तो इस प्रकार से कोलकाता आसनसोल रेल मार्ग पर है इसको। इसके बाद तीसरा है विस्को। विस्को की स्थिति जो है वो कहाँ पर है आपकी? मैसूर। प्रारंभ में ये जो है वो मैसूर लोहा इस्पात वर्क्स के नाम से जाना जाता था, ठीक है। बाद में इसका नाम विश्वेश्वरैया आयरन स्टील वर्क्स हो गया। तो इसकी स्थिति जो है वो बादा बाबा बुदन की पहाड़ियों के निकट स्थित है।
विस्को की स्थिति कहाँ पर है? बाबा बूदन की पहाड़ियों के निकट। और बाबा बूदन की पहाड़ियाँ कहाँ पर आती है आपकी? कर्नाटक। ठीक है, तो यहाँ पर किसकी स्थिति हो गई? विस्को की स्थिति, जिसको पहले किस नाम से जाना जाता था? मैसूर लोहा इस्पात कंपनी के नाम से जाना जाता था। उसके बाद में हम इसमें देखते हैं आगे है राउरकेला। राउरकेला की स्थिति आपको कहाँ दिखाई दे रही है? उड़ीसा में। तो उड़ीसा में कहाँ पर है राउरकेला? कहाँ पर है? उड़ीसा में। आप सबको, आपको इनकी स्थिति ध्यान से देखनी है। दुर्गापुर की स्थिति कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। ठीक है, बोकारो की स्थिति कहाँ पर है? झारखंड में। भिलाई की कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। विजयनगर कहाँ पर है? हासपेट कर्नाटक में। और इधर सेलम कहाँ पर है? तमिलनाडु में। और यहाँ पे विजाग कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। ठीक है, तो आप सभी को इन सभी लोह इस्पात संयंत्रों की स्थिति अच्छे से याद होनी चाहिए कि आपसे पूछा जा सकता है निम्नलिखित लोह इस्पात केंद्रों की स्थिति दर्शाइए भारत के मानचित्र में। आपको दुर्गापुर दे दिया गया, राउरकेला दे दिया गया, भिलाई दे दिया गया, विजाग दे दिया गया, तो आप इन्हें कहाँ दिखाएंगे? तो हमें मालूम होना चाहिए विजाग विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, राउरकेला उड़ीसा, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल, भिलाई छत्तीसगढ़, बोकारो झारखंड, विजयनगर हासपेट कर्नाटक और सेलम है आपका तमिलनाडु। तो इस प्रकार से इन सभी लोह इस्पात संयंत्रों को बहुत ध्यान से देखना और आपको समझना है। अगला हम इसमें देखते हैं, आपके इसमें देखिए सूती वस्त्र उद्योग से संबंधित है। हम सभी को पता है जो सूती वस्त्र उद्योग है उसमें भारत का मानचेस्टर कहलाता है मुंबई। ठीक है, भारत का मानचेस्टर क्या कहलाता है? मुंबई। ये किससे संबंधित है? सूती वस्त्र उद्योग से संबंधित है। ठीक है, सूती वस्त्र उद्योग से संबंधित भारत का मानचेस्टर है मुंबई। भारत का बोस्टन कहलाता है अहमदाबाद। भारत का बोस्टन है अहमदाबाद। उत्तर भारत का मानचेस्टर कहलाता है कानपुर और दक्षिण भारत का मानचेस्टर कहलाता है कोयम्बटूर। तो ये आपको इन सब की स्थिति देखनी है कि भाई कानपुर है तो वो कहाँ आता है? उत्तर प्रदेश में। कोयम्बटूर है तो वो कहाँ आता है? तमिलनाडु में। मुंबई कहाँ आता है? महाराष्ट्र में। अहमदाबाद कहाँ आता है? गुजरात में। तो हमें इन सब की स्थिति देखनी है। आपसे पूछा जा सकता है भारत का बोस्टन बताइए, निम्नलिखित भारत के मानचित्र में भारत के बोस्टन को दर्शाइए। तो अहमदाबाद हमें पता है वो कहाँ पर हमें दर्शाना है, ये भी तो आपको पता होना चाहिए। तो वो कहाँ पर दर्शाना है? गुजरात में। तो इस प्रकार से आपको इन सभी की स्थिति अच्छे से देखनी है। इसके बाद अगला हमारा मानचित्र है कि चीनी उत्पादक क्षेत्र, अब वो थोड़ा सा पीछे उस समय हमारा थोड़ा सा छूट गया था, पहले जो हमने कुछ किए थे उसमें, तो आगे इधर वापस आपका इधर चीनी उद्योग से संबंधित इसमें ये टॉपिक आया है, ठीक है। चीनी उद्योग से संबंधित जो टॉपिक है इसमें हम चीनी उत्पादक क्षेत्र की बात कर रहे हैं। चीनी उत्पादक क्षेत्र में भारत विश्व में गन्ना और चीनी दोनों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। मैंने आपको उस समय गन्ना उत्पादक क्षेत्र में हमें मैंने आपको स्पष्ट कर दिया गया था कि गन्ना उत्पादक राज्य अगर पूछा जाता है तो प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश का आता है, लेकिन अगर चीनी उत्पादक क्षेत्र पूछा जाता है तो प्रथम स्थान महाराष्ट्र का आता है, क्योंकि महाराष्ट्र के गन्ने मोटे होते हैं तो उसमें रस की मात्रा अधिक होती है, इसलिए वहाँ पे चीनी अधिक होती है, ठीक है। तो गन्ना और चीनी दोनों का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत है, जिसमें चीनी उत्पादक में प्रथम स्थान कौन से राज्य का है? महाराष्ट्र का, दूसरा है उत्तर प्रदेश का और फिर तीसरा है तमिलनाडु का। तो आपको याद रखना है, चीनी उद्योग की अगर बात की जाए, चीनी उत्पादक क्षेत्र की अगर बात की जाए तो इसमें प्रथम महाराष्ट्र, दूसरा उत्तर प्रदेश और तीसरा है तमिलनाडु। इसके बाद है आगे पटाखों के उद्योग। पटाखों के उद्योग अगर हमसे पूछे जाते हैं तो पटाखों के उद्योग कहाँ पर आएंगे आपके? जैसे कि ये उरैया उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, उरैया उत्तर प्रदेश में है, हल्दिया पश्चिम बंगाल में है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है, नागोथाने रत्नागिरी महाराष्ट्र में है, जामनगर गांधीनगर हजीरा गुजरात में है। तो ये सभी जगह पे किसके उद्योग है? मोस्टली पटाखों के उद्योग। आपसे पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित शहरों में किस किस शहरों में पटाखों के उद्योग है, उन्हें दर्शाइए। तो उड़िया कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश, हल्दिया पश्चिम बंगाल, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, नागोथाने रत्नागिरी महाराष्ट्र, जामनगर गांधीनगर और हजीरा है गुजरात में। तो आपको इनकी स्थिति को बहुत ध्यान से देखना है। मैं बार बार कह रही हूँ आपको मानचित्र के माध्यम से, इसीलिए इन्हें वापस से समझाया जा रहा है कि आप इन सभी जगहों की स्थिति को अच्छे से अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लें, उसको अच्छे से याद कर लें। आगे है इसमें प्लास्टिक वस्तुओं के मुख्य उत्पादक। अब जो प्लास्टिक की वस्तुएं होती हैं इनके मुख्य उत्पादक कौन-कौन से हैं? तो हम इसमें देख सकते हैं बरौनी बिहार में है, रिशरा पश्चिम बंगाल में है, मुंबई पिंपरी महाराष्ट्र में है, जिसमें हम बात करें मुंबई पिंपरी में नेफ्था पर आधारित, किस पे? नेफ्था पर आधारित पहला रासायनिक उद्योग है। नेफ्था पर आधारित पहला रासायनिक उद्योग है NOCIL, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या है? NOCIL। और कहाँ पर है ये? मुंबई में। नेफ्था पर आधारित पहला रासायनिक उद्योग, जिसको शॉर्ट नेम है NOCIL।
और कहाँ पर है ये? मुंबई में था। पहला कहाँ पे था? मुंबई में। उसके अलावा पिंपरी महाराष्ट्र में है, मेट्टूर आपका तमिलनाडु में है। तो ये सभी जो है वो प्लास्टिक वस्तुओं के मुख्य उत्पादक है, जिसमें आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट याद रखना है नेफ्था पर आधारित पहला रासायनिक उद्योग कहाँ पे था? मुंबई महाराष्ट्र में था। इसके बाद हम अगला आगे देखें तो नायलॉन तथा पॉलिस्टर धागा बनाने के संयंत्र कहाँ कहाँ पर हैं? भाई नायलॉन और पॉलिस्टर धागा बनाने के संयंत्र आप देखेंगे मोदीनगर उत्तर प्रदेश, कोटा राजस्थान, उज्जैन मध्य प्रदेश, उधना गुजरात, नागपुर पुणे मुंबई पिंपरी, ये सभी आपके हैं महाराष्ट्र में। ठीक है, तो ये सभी आपको अच्छे से देखने हैं कि नायलॉन और पॉलिस्टर धागा बनाने के जो संयंत्र है वो कहाँ कहाँ पर आ रहे हैं। अगला हमारा इसमें देखते हैं सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। भाई सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ कहाँ पर है? तो ये जितनी भी आपको जगह दिख रही हैं, जितने भी शहर दिखाई दे रहे हैं, ये सभी सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क हैं। इन सभी की स्थिति आपको ध्यान से देखनी है, आपको पूछे जा सकते हैं निम्नलिखित सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स को भारत के मानचित्र में दर्शाइए। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि श्रीनगर कहाँ आता है, जम्मू, ठीक है, शिमला कहाँ आता है, हिमाचल प्रदेश, देहरादून उत्तराखंड, दिल्ली, लखनऊ, कानपुर उत्तर प्रदेश में है, कोलकाता पश्चिम बंगाल में है, इंदौर मध्य प्रदेश में, गांधीनगर गुजरात में, भुवनेश्वर उड़ीसा में, हैदराबाद तेलंगाना में, नवी मुंबई पुणे महाराष्ट्र में, बेंगलुरु मैसूर आपके कर्नाटक में, चेन्नई तमिलनाडु में और यह तिरुवनंतपुरम केरल में। तो इन सभी शहरों की स्थिति आपको याद करनी है, ये सभी सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है। इसके बाद में अगला है आपका मुख्य औद्योगिक प्रदेश। अगर हम बात करें कुछ मुख्य औद्योगिक प्रदेश की, भाई भारत के मुख्य औद्योगिक प्रदेश कौन-कौन से हैं, तो भारत के आठ मुख्य औद्योगिक प्रदेश हैं। मुख्य औद्योगिक प्रदेशों में आठ मुख्य औद्योगिक प्रदेश हैं, जिसमें हम ले सकते हैं सबसे पहले मुंबई पुणे प्रदेश, ठीक है, हुगली प्रदेश, मुंबई पुणे प्रदेश, हुगली प्रदेश, बेंगलुरु तमिलनाडु प्रदेश, गुजरात प्रदेश, छोटा नागपुर प्रदेश, यहाँ विशाखापट्टनम गुंटूर प्रदेश, गुरुग्राम दिल्ली मेरठ प्रदेश, इधर आपका है कोल्लम तिरुवनंतपुरम प्रदेश। तो ये आठ प्रदेश मुख्य औद्योगिक प्रदेश है भारत के। तो इन सभी आठों प्रदेशों की स्थिति आपको अच्छे से ध्यान से देखनी है कि भाई छोटा नागपुर प्रदेश कहाँ पर आ रहा है, हुगली क्षेत्र कहाँ पे आ रहा है, गुजरात प्रदेश कहाँ आ रहा है, ठीक है। इसके बाद गुरुग्राम, दिल्ली, मेरठ कहाँ पे आ रहा है, विशाखापट्टनम कहाँ पे आ रहा है, मुंबई पुणे प्रदेश कहाँ पे आ रहा है, बेंगलुरु तमिलनाडु प्रदेश कहाँ आ रहा है, कोल्लम तिरुवनंतपुरम प्रदेश कहाँ पे है। तो आठों प्रदेशों को बहुत ध्यान से देखते हुए इन सभी आठों मुख्य औद्योगिक प्रदेशों की स्थिति आपको देखनी है। दूसरी चीज़ आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों में ऐसे भी बन सकता है कि निम्नलिखित में से भारत के मुख्य औद्योगिक प्रदेश कौन-कौन से हैं, तो ये आठ मुख्य औद्योगिक प्रदेश हैं, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से भारत के लघु औद्योगिक प्रदेश कितने हैं या औद्योगिक जिले कितने हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि भारत के जो लघु औद्योगिक प्रदेश है वो तेरह है, ठीक है, और भारत के जो औद्योगिक जिले हैं वो कितने हैं, पंद्रह है। तो हमें अच्छे से याद होना चाहिए, अगर लघु औद्योगिक प्रदेश पूछे जाते हैं, अभी हमने मुख्य औद्योगिक प्रदेश पढ़े थे वो कितने थे, आठ, ठीक है, मुख्य औद्योगिक प्रदेश आठ है। लघु औद्योगिक प्रदेश अगर आपसे पूछे जाते हैं तो वो कितने हैं, तेरह, लघु औद्योगिक प्रदेश है तेरह, ठीक है, और औद्योगिक जिले कितने हैं, पंद्रह। तो ये हमें अच्छे से याद होना चाहिए, भारत के मुख्य औद्योगिक प्रदेश आठ, भारत के लघु औद्योगिक प्रदेश तेरह और भारत के औद्योगिक जिले हैं पंद्रह। अब ये पंद्रह औद्योगिक जिले कौन-कौन से हैं, तो ये जितने भी आपको जिले इसमें दिखाई दे रहे हैं ये सभी भारत के औद्योगिक जिले हैं, जिसमें अगर हम बात करें तो आगरा, कानपुर, लखनऊ, गोरखपुर, अलीगढ़, बरेली, ये सभी उत्तर प्रदेश में आ जाएंगे। पूर्णिया बिहार में आ जाएगा, जलपाईगुड़ी पश्चिम बंगाल में आएगा, कटक उड़ीसा में आएगा, हैदराबाद तेलंगाना में आएगा, नागपुर महाराष्ट्र में आएगा, ग्वालियर, भोपाल, जबलपुर आपका मध्य प्रदेश में आएगा, कोटा राजस्थान में आएगा। तो ये आप इन सभी को अगर काउंट कर ले तो ये सभी आपके पंद्रह जिले हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह, ठीक है। तो ये सभी पंद्रह भारत के औद्योगिक जिले हैं। इससे पहले जो हमने पढ़े वो आठ मुख्य औद्योगिक प्रदेश है। तो आपको क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है कि निम्नलिखित में से भारत के मुख्य औद्योगिक प्रदेश कौन सा नहीं है, या भारत का मुख्य औद्योगिक प्रदेश कौन सा है, भारत के औद्योगिक जिले कितने हैं, भारत के लघु औद्योगिक प्रदेश कितने हैं। तो आपको ये भी अच्छे से याद होना चाहिए कि कितने हैं और कहाँ कहाँ पर है इनकी स्थिति।
इसके बाद में हम आगे इसमें देखेंगे ब्रिटिश शासन के दौरान ग्रांड ट्रंक रोड, जिसको हम कहते हैं जीटी रोड, ठीक है। जीटी रोड क्या है? ब्रिटिश शासन के दौरान ग्रांड ट्रंक रोड, या हम दूसरे शब्दों में इसको कह सकते हैं जीटी रोड। ये आपके आगे परिवहन वाला जो टॉपिक है ये इसकी शुरुआत हो चुकी है आगे। तो अब परिवहन के टॉपिक को हम लेंगे, जिसमें वर्तमान में इसे दो खंडों में विभाजित किया गया है। दो खंड कौन से? एक तो नेशनल हाईवे वन और नेशनल हाईवे टू। वर्तमान में जो जीटी रोड है इसको कितने खंडों में विभाजित किया गया है? दो खंडों में विभाजित किया गया है, एक नेशनल हाईवे वन और दूसरा नेशनल हाईवे टू, ठीक है। अब अगर हम बात करें सबसे पहले नेशनल हाईवे वन, जो किस कलर से मेंशन है? पर्पल कलर से मेंशन है। तो पर्पल कलर से मेंशन है तो आप इसमें देखेंगे इधर कि दिल्ली से अमृतसर तक, कहाँ से? दिल्ली से अमृतसर तक, ये आपका वन, ठीक है। दूसरा दिल्ली से कोलकाता तक, दिल्ली से कोलकाता, ये टू। अब इसमें भी आपको एक चीज़ ध्यान से देखनी है कि दिल्ली से अमृतसर और दिल्ली से कोलकाता, तो आप इसमें देखेंगे कि वर्तमान में इसे दो खंडों में विभाजित किया है। मतलब ब्रिटिश शासन के दौरान जो जीटी रोड है, ये आप ब्लू कलर से इसमें देख सकते हैं, ब्लू कलर से मेंशन है ये, ठीक है। तो ब्रिटिश शासन के दौरान जो जीटी रोड है, ग्रांड ट्रंक रोड है, ये कोलकाता से पेशावर पाकिस्तान तक जोड़ने वाला जो मार्ग था, कोलकाता से पेशावर पाकिस्तान को जोड़ने वाला जो मार्ग था, ये कहलाता था जीटी रोड, ठीक है, ब्रिटिश शासन के दौरान, जिसे हम कह सकते हैं ग्रांड ट्रंक रोड, जिसका निर्माण किसने करवाया था? शेर शाह सूरी के द्वारा, शेर शाह सूरी के द्वारा। अब इसे वर्तमान में दो खंडों में विभाजित किया है। वर्तमान में इसे कितने खंडों में विभाजित किया है? दो खंडों में विभाजित किया है, जिसकी हम बात करें नेशनल हाईवे वन और नेशनल हाईवे टू। तो जो नेशनल हाईवे वन है ये है तो है दिल्ली से अमृतसर, ठीक है, और नेशनल हाईवे टू है जो है दिल्ली से कोलकाता। क्योंकि जो वर्तमान में ये जो रोड है ये कहाँ से कहाँ तक हो गई? अमृतसर से कोलकाता तक। कहाँ से कहाँ तक हो गई? अमृतसर से कोलकाता तक हो गई वर्तमान में। और इसे दो खंडों में बांट दिया, पहला खंड हो गया अमृतसर से दिल्ली और दूसरा खंड हो गया दिल्ली से कोलकाता। तो आपको बहुत आसान है याद करना, ठीक है, कि पहले जीटी रोड ब्रिटिश शासन के दौरान कोलकाता से पेशावर पाकिस्तान तक जोड़ने वाले मार्ग को कहा जाता था। वर्तमान में इसे दो खंडों में बांट दिया और अब वर्तमान में ये अमृतसर से कोलकाता के बीच है। वर्तमान में अब ये अमृतसर से कोलकाता के बीच में, जिसका पहला खंड अमृतसर से दिल्ली और दूसरा खंड है दिल्ली से कोलकाता। नेशनल हाईवे वन और नेशनल हाईवे टू। समझ में आ गया? तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद में अगला है हमारा स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना चार शहरों को मिला के बनाई गई है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। इन चार शहरों को मिला के जो परियोजना बनाई गई है वो कौन सी है? स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना। आपको याद रखनी है अच्छे से। इसके बाद अगला है हमारा राष्ट्रीय महामार्ग विकास परियोजनाएं, जिसमें है आपका एक तो उत्तर दक्षिण गलियारा और दूसरा है पूर्व पश्चिम गलियारा। ठीक है, ये है पूर्व पश्चिम गलियारा और ये है उत्तर दक्षिण गलियारा। तो पूर्व पश्चिम गलियारा किसको किससे जोड़ता है? सिलचर असम को पोरबंदर गुजरात से जोड़ता है पूरब पश्चिम गलियारा। ठीक है, और श्रीनगर जम्मू कश्मीर को कन्याकुमारी तमिलनाडु से जोड़ता है उत्तर दक्षिण गलियारा। ठीक है, आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं कि जो ब्लू कलर से मेंशन है, ये ब्लू कलर से मेंशन है, ये उत्तर दक्षिण गलियारा है। ठीक है, यहाँ पर ये पर्पल कलर से मेंशन है तो ये पूरा पश्चिम गलियारा है। तो आपको अच्छे से मानचित्र से स्पष्ट हो रहा है कौन सी स्थिति, कौन सी जगह कहाँ पर है। अब हम अगला नेक्स्ट देखेंगे इसमें, इस मानचित्र में मनाली लाहौल स्पीति घाटी, विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल टनल सीमा सड़क संगठन द्वारा बनाई गई। मतलब विश्व की विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग कौन सी है? अटल टनल सीमा, मतलब अटल टनल, अटल टनल जो किसके द्वारा बनाई गई? सीमा सड़क संगठन के द्वारा बनाई गई और जो मनाली को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ती है। यह सुरंग हिमालय की पीर पंजाल पर्वतमाला में औसत समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ बनाई गई है। आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व की ऐसी कौन सी सुरंग है जो सबसे ज़्यादा अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ बनाई गई है और वो कौन सी पर्वतमाला में है? हिमालय की पीर पंजाल पर्वतमाला में।
किसे किसको जोड़ती है? मनाली को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ती है। उसका नाम क्या है? अटल टनल। किसके द्वारा बनाई गई? सीमा सड़क संगठन के द्वारा। तो इस इतने से पैराग्राफ में कई प्रश्न बन जाते हैं जो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और मनाली लाहौल स्पीति घाटी कहाँ आती है? ये हिमाचल प्रदेश में आती है। ये हमें इसकी स्थिति याद रखनी है। इसकी स्थिति कहाँ है? मनाली और लाहौल स्पीति घाटी आती है आपकी हिमाचल प्रदेश में। तो इतने से पैराग्राफ से कई प्रश्न बन जाते हैं, तो ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आपको अच्छे से याद करना है। इसके बाद अगला है हमारा, इसमें देखेंगे भारतीय रेल की स्थापना अट्ठारह सौ तिरपन में मुंबई और थाने के बीच की गई। भारतीय रेल की स्थापना मुंबई और थाने के बीच, मुंबई और थाने दोनों यहाँ पर है और कहाँ पर आता है ये? महाराष्ट्र में। मुंबई और थाने दोनों ही आपके महाराष्ट्र में आता है। इसके बाद है भारतीय रेल मंडल। टोटल यहाँ पर आपके सोलह रेल मंडल दर्शाए गए हैं। अभी वर्तमान में सत्रह रेल जोन हो चुके हैं, ठीक है, अठारहवां भी है। तो भारतीय रेल मंडल यहाँ पे जो सोलह जितने भी आपको दर्शाए गए हैं, सभी की स्थिति आपको अच्छे से देखनी है। सभी भारतीय रेल मंडल की इन सभी की स्थिति आपको अच्छे से देखनी है। ये सभी भारतीय रेल मंडल हैं। इसके बाद में अगला है आपका कोंकण रेलवे। कोंकण रेलवे की अगर हम बात करें तो इसमें है एक तो रोहा महाराष्ट्र और दूसरा है गोवा मंगलोर कर्नाटक, ठीक है। तो कोंकण रेलवे क्या है आपका? ये 760 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है। कितना किलोमीटर लंबा है? 760 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग, जो महाराष्ट्र में रोहा को, महाराष्ट्र में रोहा को कर्नाटक के मंगलौर से जोड़ता है, ठीक है। मतलब कोंकण रेल में क्या है? महाराष्ट्र के रोहा को कर्नाटक के मंगलौर से जोड़ता है, ठीक है। इससे सब, इसमें जो सबसे ज़्यादा जिन राज्यों का भागीदारी है, कोंकण रेलवे में सबसे ज़्यादा जिन राज्यों की भागीदारी है वो कौन कौन से हो जाएंगे? एक तो महाराष्ट्र हो जाएगा, गोवा हो जाएगा और कर्नाटक हो जाएगा। तो आपसे पूछा जा सकता है कोंकण रेलवे किसे किसको जोड़ता है, कहाँ से किसको जोड़ता है? तो रोहा कहाँ पर आता है? महाराष्ट्र में। मंगलौर कहाँ पे आता है? कर्नाटक में। उसके बाद में है आपका अगला राष्ट्रीय जलमार्ग, अब ये आप बहुत अच्छे से देख लीजिए। राष्ट्रीय जलमार्ग टोटल कितने हैं? छः। छः राष्ट्रीय जलमार्ग हैं। इसमें सबसे पहला नेशनल वाटरवेज, एन डब्ल्यू मतलब नेशनल वाटरवे, तो पहला जलमार्ग है जो इलाहाबाद और हल्दिया जिसका विस्तार है, इलाहाबाद हल्दिया विस्तार पहला राष्ट्रीय जलमार्ग। दूसरा राष्ट्रीय जलमार्ग है आपका इधर सदिया से धुवरी विस्तार, सदिया से धुवरी। तीसरा है इधर यहाँ पे कोल्लम कोट्टापुरम, कोल्लम कोट्टापुरम विस्तार। चौथा है यहाँ पर इधर ये काकीनाडा पुदुचेरी विस्तार, काकीनाडा पुदुचेरी विस्तार, ठीक है। पांचवा है यहाँ पर महानदी डेल्टा चैनल, महानदी का डेल्टा चैनल। और छठा है यहाँ पर असम में बराक नदी पर। तो राष्ट्रीय जलमार्ग कितने हैं टोटल? छः, ठीक है, टोटल छः है। और इनको अच्छे से देखना है आपको, कौन सा किसको जोड़ना है और इनकी स्थिति कहाँ पर है, आपको इनकी स्थिति देखनी है मेन। इलाहाबाद कहाँ पर आ रहा है, ठीक है, हल्दिया कहाँ पे आ रहा है, पश्चिम बंगाल, ये कौन सा हो गया, पहला हो गया, ठीक है। सदिया कहाँ पर आ रहा है आपका इधर, ठीक है, इधर धुबरी यहाँ पर आ रहा है, इस जगह पर आपका कौन सा आ रहा है, धुबरी, तो ये कौन सा हो गया, सेकंड, दूसरा, ठीक है। उसके बाद में तीसरा यहाँ पर कोलम कोट्टापुरम, इधर केरल में आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। फिर इधर काकीनाडा यहाँ आंध्र प्रदेश में, पुदुचेरी यहाँ पे तमिलनाडु में आ रहा है। फिर महानदी डेल्टा चैनल यहाँ उड़ीसा में आ रहा है, यहाँ असम बराक नदी पे छठा आ रहा है। तो इन सभी की स्थिति आपको ध्यान से देखनी है कि भारत के जो नेशनल वाटरवेज है, राष्ट्रीय जलमार्ग है, उनकी संख्या कितनी है, कुल छः है। तो इस प्रकार से जो अब हमने आज अपने आ, सारे मानचित्र के बारे में जो अध्ययन किया है वो सभी उद्योग और परिवहन से संबंधित मानचित्रों को समझा है आज हमने, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने कई सारे जितने भी आपके भारत की जनसंख्या से संबंधित मानचित्र हो, उसके अलावा आपकी भारत की मानव बस्तियों से संबंधित हैं, ठीक है, इसके अलावा आपकी भारत की कृषि से संबंधित है, इसके अलावा आपके भारत के खनिजों से संबंधित है, भारत के जल संसाधन से संबंधित है, भारत के उद्योग धंधों से संबंधित है, भारत के परिवहन से संबंधित है, इन सभी से संबंधित भारत के मानचित्रों को हमने बहुत अच्छे से समझा है, जो आपके कई कॉम्पिटिशन्स पेपर और बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनसे आपको याद करना आसान होगा, आपको समझना आसान होगा और आपके लिए आगे हर चीज़ को इसको किस प्रकार से हमें मानचित्र बनाने चाहिए, किस प्रकार से किस प्रश्न में हमें किस तरीके से मानचित्र खुद से एनालिसिस करके बनाने चाहिए, ये सभी चीज़ें आपको इन मानचित्रों को देखने से अच्छे से समझ में आएगी, जिससे कि आगे जितने भी कॉम्पिटिशन्स पेपर आपके लिए आते हैं या बोर्ड एग्ज़ाम आते हैं, आपको आपका जो प्रश्न का उत्तर है वो देना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अब हम जल्द ही आपसे अपनी अगली कक्षा में मिलते हैं। तब तक के लिए गुड लक टू ऑल और बेस्ट ऑफ लक। जल्द ही मिलते हैं आपसे। Thank you so much.